नमस्कार दोस्तों, <clears throat> good afternoon everyone, good afternoon. तारीख है 25 और दिन है संडे। संडे के दिन तो एक तो बारिश भी हो रही है, मौसम वैसे ही सुहाना बन जाता है ना, और संडे के दिन तो फिर क्लास करने का लगता है कि तो आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप अपने घर बैठ के पूरी क्लास देख के एक नॉलेज, एक particular set of skill which is required to crack any judiciary examination, वो आपको घर बैठे अवेलेबल हो सकती है। तो इस बात का फ़ायदा उठाइए। संडे है, बारिश हो रही है, पढ़ लो, पढ़ लीजिए, आज भी पढ़ लीजिए, क्या दिक्कत है। आ, पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए हर दिन एक वीक डे होता है और ना पढ़ने वाले के लिए हर दिन एक वीकेंड होता है। तो अपना चॉइस खुद चूज़ करें। एंड सेकेंडली, Adda247 Judiciary पे अवेलेबल है आपके लिए सारे कोर्सेज जो आप एग्जाम फोकस कर रहे हैं इस बार या अगले बार 2024 या 2023, वो सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी यहाँ पे। Good afternoon Nishi, good afternoon. चलिए अब देखिए, आज मैं आपको बताने वाला हूँ Jharkhand Judiciary के बारे में। तो सभी लोग घर पे बैठे हो, है ना, घर पे बैठ के आराम से मस्ती से चाय और पकौड़े खाइए, है ना, और वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो को देखते देखते अपने जवाब भी कमेंट सेक्शन में लिखते जाएगा। Good afternoon, good afternoon Rohit, good afternoon. I hope you all are doing good. I hope आप सभी अच्छा कर रहे होंगे ज़िंदगी में और मेरी दुआएं आपके साथ हैं, तो अच्छा करेंगे भी, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए। सर झारखंड की वैकेंसी आ गई है क्या? नहीं निशी, अभी आई नहीं है, बट जब आएगी ना तो बहुत कम टाइम बचेगा और आने वाली है, आने वाली है, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि अभी बहुत जल्द आ जाएगा, दो, दो महीने के अंदर आ जाना चाहिए। तो that we will see, that we will see. अभी what we are going to do, अभी what we are going to do is 100 questions करने हैं, ठीक है, 100 क्वेश्चंस करने हैं, जल्दी जल्दी करेंगे, ऐसा नहीं कि बहुत टाइम लेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस जो है बहुत पर्टिकुलर सेट ऑफ क्वेश्चंस है, ज़्यादा आपको प्रैक्टिकल बेस्ड नहीं आता है झारखंड में, प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस आते नहीं हैं, तो you must choose कि what has to be read and what has to be left. कोशिश करिए कि जो भी सिलेबस है पूरा कंप्लीट हो, क्योंकि सिलेबस काफ़ी छोटा है, Jharkhand Judiciary का सिलेबस काफ़ी छोटा है। अच्छा है कि आपका session है, नहीं तो मैं गेम खेलने लगता। खेलो, गेम भी खेल लो, ठीक है। आ, चलो अभी थोड़ा फिलोसॉफिकल क्लास हो जाएगा, इसलिए मैं कुछ कह नहीं रहा। गेम भी खेल लीजिए, मगर सही समय पे आंखें खोल लीजिए, ठीक है, नहीं तो आगे बहुत दिक्कत होती है। ठीक है सर, एमपी की तरह होगा अब सभी? नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छा, एमपी का नोटिफिकेशन आपने देखा, राइट? एमपी का नोटिफिकेशन देखा, ठीक है सर, एमपी की तरह तो नहीं होगा इसमें। देखो आप जब तक नोटिफिकेशन आ नहीं जाता तब तक कुछ कह नहीं सकते, बट जो गाइडलाइंस दिए गए हैं कोर्ट के द्वारा, कोर्ट के द्वारा एक गाइडलाइंस दिया गया है। गाइडलाइन क्या दिया गया है कि जो नए जजेस बन रहे हैं, जो नए जजेस बन रहे हैं उनको कुछ और एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए रिगार्डिंग टू अदर सब्जेक्ट्स, जैसे POCSO and law relating to women children, इसे भी सिलेबस में ऐड करने के लिए लॉ कमीशन ने सजेशन दिया है। देखते हैं होता है नहीं होता है। देखो छत्तीसगढ़ आया, छत्तीसगढ़ में कुछ नहीं कहा गया। एमपी आया, एमपी में बोला गया कि काम करिए, अब अपना थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी बढ़ा लीजिए, प्लस एक्सपीरियंस के साथ ही साथ आप अगर परसेंटेज है बोर्ड आपके, आ, अब देखो जैसे रोहित यहाँ पे, मैं यहाँ पे क्लियरली एमपी में लिखा गया कि 70% आपको चाहिए होगा, 70% मार्क्स। तो जिनका 70% है दे आर वेरी गुड, उनके लिए आराम से ईजिली होगा। तो कॉलेज में भी अच्छे स्कोर करना आवश्यक है, ऐसा नहीं कि 55% करके निकल गए, नहीं, 70 से ऊपर रखें, 70 एंड अबव रखिए, सेफ रहिएगा हर चीज़ के लिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट किया जाए। सबसे पहले which of the following underline parts, पहले इंग्लिश करते हैं, है ना, इंग्लिश तो बहुत ही माशाअल्लाह है आप लोगों की, है ना, होनी भी चाहिए। चलिए बताया जाए, which of the following underline parts of the given sentence contains an error, गलती कहाँ है? One of my sister lives near the Indian Gate in New Delhi. One of my sister, one of my sister lives, lives near the Indian Gate, near the Indian Gate, near the Indian Gate. क्या होगा सही जवाब? आ, यहाँ पे आ रहा है हमारी यूनिवर्सिटी में हाईएस्ट रहते हैं 58% लास्ट 10 इयर्स के। बात तो सही है, बहुत सारे एन एल यूज़ होते हैं जहाँ पे जो रैंकर होते हैं, जो टॉपर होते हैं, उनका मार्क्स आता है 72 एंड 73। सो यू कैन नॉट टेल कि अब कितना होगा क्या नहीं होगा, ठीक है, यू कैन नॉट टेल कि कितने मार्क्स आएंगे कितने नहीं आ सकते। तो ये तो बात है। अब देखो the thing is, the thing is whenever we read any act, अब यूनिवर्सिटी में अक्सर मेरा सही ऐसा पढ़ूंगा 70%, हाँ 70% लेके आइए, क्वालिफिकेशन चाहिए होती है, ठीक है। चलो क्या कह रहा है, <laughs> क्वेश्चंस भी देख लो यार, क्वेश्चंस देख लो। वन ऑफ में अब देखो यहाँ, यहाँ पे ज़्यादातर लोग ना in the Indian Gate, Indian Gate पे आ जाएंगे कि इंडियन गेट गलत है, इंडियन गेट गलत है, इंडियन गेट गलत है। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून तारा, चलिए बहुत बढ़िया। <clears throat> देखा जाए वन ऑफ माय सिस्टर होता है या वन ऑफ माय सिस्टर्स होता है? वन ऑफ माय सिस्टर होता है या वन ऑफ माय सिस्टर्स होती है? जैसे मेरी बहन नहीं है, ठीक है, तो I do not have a sister, but one of my sister होता है या वन ऑफ माय सिस्टर्स होती है। One of my sisters is lives near the Indian Gate in New Delhi. So the correct answer will be A. कर दिया ना गड़बड़। यहाँ पे देखो मेरे को सी आ रहे हैं, ए आ रहे हैं, ए अरशान का ए सही जवाब है, विशाल सी लिख रहे हैं, तारा डी, ता, तारा ने मैसेज दी, ओके ठीक है, डोंट वरी, ठीक है चलो। वन ऑफ माय सिस्टर्स होगा। चलो इंग्लिश देखा जाए किसका इंग्लिश ज़्यादा अच्छा है ना, चलो देखते हैं, हाँ देखते हैं किसका किसका इंग्लिश ज़्यादा अच्छा है। चलिए, fill in the blank with a suitable form of verb in the following, suitable form of verb in the following. My friend dash living in Mumbai since 2015, 2014, ठीक है। My friend is living in Mumbai, has been living in Mumbai, is being living in Mumbai, was being living in Mumbai. क्या होगा? हाँ जी, क्या होगा? मेरा दोस्त बहुत समय से मुंबई में रह रहा है 2014 में, ठीक है, सिंस कह दिया ना, क्या होगा? Is my friend is living in Mumbai since 2014, और else my friend has been, my friend has been living in Mumbai. Very good Rohit, very good, सही जवाब है। माय फ्रेंड, अरशान आपका भी सही जवाब है। My friend has been living in Mumbai since 2014। Questions आप झारखंड के देखोगे तो मतलब कोई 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 judiciary exam ऐसे होते हैं ना जिनका क्वेश्चन देख के दिल में खुशी होती है कि यार ये भी आता है, ये भी आता है, ये भी आता है। उनमें से एक झारखंड है, तो झारखंड में कट ऑफ आपका हाई रहेगा, ये बात याद, याद रखेंगे, झारखंड में कट ऑफ हाई रहता है, तो मेहनत ज़्यादा करनी होगी, ये नहीं कि कम कर रहे हैं। Fill in the blank with an appropriate preposition. They belong to the same party, but they don't agree in everything, at everything, on everything, with everything. बताइए सर। प्रणाम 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 राजीव। बीजेएस मेंस बैच कब आएगा? आएगा ही आएगा, कंफर्म है आएगा। What we are planning is कि बीजेएस ही नहीं, एक main special batch we are launching, main special answer writing के लिए, तो उसके रिगार्डिंग वहाँ पे सारी डिटेल्स आएंगी। आ, बात हो गई है इस मंथ के एंड में, मैंने आपको शायद इन्फॉर्म भी किया था कि इस मंथ के एंड में आपको ये अवेलेबल हो जाएगा। So we will see that. ठीक है, क्या है सही जवाब? They belong to the same party but they don't agree on everything. They don't agree on everything. वो हर बात पे पे सहमति नहीं होती है हर बात पे, हर बात पे, पे मतलब ऑन होगा। They don't, they belong to the same party but they don't agree on everything. आ गया ये। The word millennium refers to a period of millennium. Millennium का मतलब क्या होता है? 100 year, 1 million year, 1000 year, 10,000 years. Millennium, millennium क्या होता है? मिलेनियम मतलब <coughs> क्या होता है? मिलेनियम मतलब व्हाट डज मिलेनियम मीन्स? एक मिलेनियम मतलब, अब यहाँ पे अब मजा आएगा, चलो बताओ एक मिलेनियम मतलब कितने ईयर्स होते हैं, बताइए। एक मिलेनियम में कितने ईयर्स होते हैं? एक मिलेनियम में कितने ईयर्स होते हैं? एक मिलेनियम में 1000 साल होते हैं, 1000 ईयर्स। यहाँ पे बहुत लोग 1 मिलियन ईयर्स करके गड़बड़ी कर देंगे, तो 1 मिलियन नहीं होता है, 1000 ईयर्स होता है मिलेनियम में, ठीक है। तो आज जिन, जिन्होंने लॉ नहीं भी पढ़ा है उनको भी मजा आएगा, क्वेश्चन ही ऐसे ऐसे हैं, है ना। Fill in the blank with a suitable choice. Delhi is dash not dash than Shimla in May. अच्छा, दिल्ली जो है is dash than Shimla in May. Hot, hotter, more hot, more hotter. Comparative, comparative, comparative है ना, दिल्ली और शिमला के बीच में कंपैरिजन किया जा रहा है, तो कंपैरिजन किया जाता है तो कैसे करते हैं कंपैरिजन, कैसे करते हैं, क्या डालेंगे आप यहाँ पे? Delhi is hotter, H O T T E R, hotter than Shimla in May. Comparison कर रहे हो ना, तो हॉट कंपैरिजन नहीं कर सकता है, मोर हॉट टर्म ही नहीं है, मोर हॉटर वाह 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 ये तो और टर्म नहीं है, हॉटर होगा ना। The, the that Delhi is hotter than Shimla in May. आ गया ये। Which of the following is similar in the meaning of that which cannot be read? That which cannot be read. बार बार मैं कहता हूँ that which cannot be read, मैं कहता हूँ बार बार देखो कि यार मेरे पीछे जो चीज़ें लिखी गई हैं ये लेजिबल है या नहीं, लेजिबल आप पढ़ सकते हो या नहीं, तो जो नहीं पढ़ सकते उसे क्या बोलेंगे? इलेजिबल, इलेजिबल। आ गया ये। Select the appropriate choice to fill in the blank in the sentence. Dash tigers are ferocious. Dash tigers are ferocious. Ferocious मतलब क्या होता है यार? सर टीपीए कब होगा? टीपीए भी होगा, जरूर होगा। जय हिंद, जय हिंद सोनम, जय हिंद, भारत महान है, है ना। चलो, एक चीज़ अब मैं आपसे पहले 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 आप ये इसका जवाब दे दो, पहले इंग्लिश का पोर्शन कर लेते हैं, फिर मैं एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा, वो बात कहेंगे फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। So what will be the right answer? कोई भी चीज़ यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। अ टाइगर्स तो होगा नहीं, द टाइगर्स आर फेरोशियस नहीं, एंड टाइगर्स होगा नहीं, नो आर्टिकल इज रिक्वायर्ड। अगर यही बस इतना पढ़ो, tigers are ferocious, tigers are ferocious, सुनने में सही लग रहा है, बिल्कुल सही है। टाइगर्स आर फेरोशियस सुनने में सही लग रहा है, बिल्कुल सही जवाब है। तो no article is required in here, no article is required. चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं ना। आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई अलग अलग होता है, कहीं यूके में और यूएस में अलग अलग बोलते हैं, कहीं पे आइडेंटिफाई कहते हैं, कहीं पे टी को साइलेंट कर लेते हैं और कहते हैं आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई, ठीक है। So identify the type of sentence given below. Can you lend me your pen? Can you lend me your pen please? What it is? Declarative, operative, imperative, interrogative. Interrogative. Cruel. Uh, good morning, good morning, Lamancy. Shruti कह रही क्रूएल, क्रूएल, ओके ठीक है, आगे का कुछ क्वेश्चन शायद देख लिया होगा, ठीक है। Identify the type of sentence which is given below. Can you lend me your pen? मतलब क्या है ये क्वेश्चन फॉर्मेट में, क्वेश्चन फॉर्मेट कहाँ पे होता है? देखो एक है डिक्लेरेटिव, डिक्लेयर करता है, जैसे आप कभी एक्ट पढ़ते हो तो एक्ट में लिखा आता है the court shall do this, तो ये क्या है, डिक्लेयर कर रहा है, ठीक है। आगे operative, operative imperative is a part of, is a part of sentence, but यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, can you lend me your pen, question form में। क्वेश्चन आप कहाँ पूछते हो? इंटेरोगेटिव फॉर्म में। Interrogative is the right answer. आगे बढ़ते हैं ना, आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। सर छत्तीसगढ़ की मैराथन कब होगी? छत्तीसगढ़ की भी मैराथन होगी। आ, छत्तीसगढ़ का लास्ट डेट था कल फॉर्म फिल करने का। आई होप आपने फिल कर दिया है, आई होप आपने फॉर्म फिल कर दिया है, कल लास्ट तारीख थी, ठीक है। ओके ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एंड ऑप्थेलो, क्या लिखा है यार, ये क्या लिखा है? Ophthalmologist, ophthalmologist treats the disorder of, क्या डिसऑर्डर ट्रीट करता है? स्किन, आई, हार्ट, ब्रेन। ये तो पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए, सारे पता होने चाहिए। क्या होगा, क्या होगा? ऑप्थे, ऑप्था, ऑप्थेलमोलॉजिस्ट।
Ophthalmologist. Uh, I have some, in some questions, in some words, I have trouble spelling them, right? ठीक है, okay. So the ophthalmologist treats a disorder of an eye. आंख का डॉक्टर, आंख का डॉक्टर। मेरे आंख का पावर बढ़ गया, पता है मुझे याद आया अभी, मेरे भी अब हमको अपना चश्मा बदलवाना पड़ेगा, आंख का बदल गया पावर। ठीक है, आगे आइए। The word terrestrial means connected with. Terrestrial is connected with what? Space, water, land, air. Space, water, land, air. Terrestrial का मतलब होता है, टेरेस्ट्रियल का मतलब होता है लैंड से related, anything which is related to land, terrestrial. Who appoints the जजेस of high courts of India? बहुत बढ़िया क्वेश्चन, पॉलिटी आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। थोड़ा थोड़ा, अरे ये सारी चीज़ें तो एकदम मज़ा आ जाएगी, है ना? चलो मज़ा आ जाएगा। सर थर्टी नहीं है, थर्टी नहीं है, क्या थर्टी नहीं है? आ, क्या तारा क्या कह रही हैं आप, फिर से पूछिए। सर मेरा कम हो गया, अच्छा ठीक है। Who appoints the जजेस of high court of India? Who appoints the जजेस of the high court of India? It is who appoints the जजेस of high court of India, who does it? यहाँ पे मुझे चीफ जस्टिस ऑफ India क्यों दिख रहा है भाई साहब, क्या कर रहे हो? हाँ ग्यारह का, अच्छा डेट सर थर्टी, सर थर्टी नहीं है, अच्छा okay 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 ठीक है, गॉट इट। देखिए high court, high court, supreme court, chief justice, इन सभी को अपॉइंट करता है एक ही इंसान, that is the president of India, that is the president of India. Eleven का सी होगा सही जवाब। चीफ जस्टिस ऑफ India क्या क्या काम कर देंगे, अपॉइंट थोड़ी ना करेंगे, अपॉइंट कैसे कर देंगे? चलो जल्दी बताओ। The year of quit India movement उन्नीस सौ बयालीस। चलो ये तो जल्दी जल्दी करते हैं, है ना। क्विट इंडिया मूवमेंट कब आया था? उन्नीस सौ बयालीस। डेट क्या थी? नौ अगस्त की तारीख थी, याद है आपको? नाइन्थ अगस्त की तारीख थी। अगर बिहार Judiciary प्रिपेयर किया होगा तो ये सारी चीज़ें तो एकदम मुंह जबानी होनी चाहिए। Deficiency of which of the following causes night blindness? रात में दिख नहीं रहा है, कौन सा विटामिन का कमी था? कौन से विटामिन का कमी हो गया था कि रात में दिख नहीं रहा है? कौन से विटामिन की कमी है? बी, बी से तो बेरी बेरी हो जाता है, B one, B two, B six बहुत है। विटामिन ए, विटामिन ए की कमी से ये होता है, विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होती है, विटामिन ए। आ गया ये। One of the following gases is a cause of greenhouse effect. One of the following gases is the cause of greenhouse effect. Warming of the earth surface, earth को गर्म करने के लिए गर्म करके हो जाता है, किन में से किस गैस की वजह से? Nitrogen oxide, nitrous oxide, carbon dioxide, carbon monoxide.
क्या होगा सही जवाब? क्या होगा सही जवाब? एक ऐसे ही सिमिलर क्वेश्चन आया था बिहार Judiciary में, ठीक है, ऐसे सिमिलर क्वेश्चन था, वहाँ पे था which of the following gas does not support in green house effect. वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए थे, बहुत सारे लोगों को गलती उसमें भी हो गया था, गलती नहीं होना चाहिए था वो सारे क्वेश्चंस पे, but still. So nitrogen oxide नहीं, nitrogen ox-, nitrous oxide no, carbon dioxide yes, carbon dioxide होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड तो क्या होता है? अच्छा कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होता है? पॉइजनस होता है ना। मेरा क्वेश्चन ये है, चलो मेरे, आप तो जान ही रहे हो मुझे क्वेश्चन पूछने की आदत है, ये पॉइजनस होता है किस एलिमेंट या किस बॉडी के क्या पार्ट से मिलके ये पॉइजनस बन जाता है? कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनस बन जाता है, पॉइजनस होता है ह्यूमन के लिए, ऐसी क्या चीज़ से मिल जाता है वो? ऐसी क्या चीज़ से मिल जाता है कि वो पॉइजनस हो जाता है? हमारे बॉडी में ऐसी क्या चीज़ है जिससे मिलके कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनस हो जाता है? गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून बताया जाए, क्या लगता है क्या है ऐसा चीज़? हेमोग्लोबिन का नाम सुने? हेमोग्लोबिन, हेमोग्लोबिन से मिलके इसकी ये हाल होती है। और हेमोग्लोबिन को अच्छा रखने के लिए क्या करना पड़ता है? आयरन खाना पड़ता है। अब ये नहीं कि लोहा जाके खाने लगे, ठीक है, आयरन, आयरन टैबलेट्स होती हैं। चलिए आगे आ जाइए। यूएनओ कब फॉर्म हुआ था? यूएनओ कब फॉर्म हुआ था? किस तारीख को, किस तारीख को यूएनओ फॉर्म हुआ था? किस तारीख को यूएनओ फॉर्म हुआ था? किस तारीख को यूएनओ फॉर्म हुआ था? यूएनओ फॉर्म हुआ था 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1945 को। आगे आइए, आगे आते हैं। The American general, sorry the American journal, बोले ना आपका पावर चेंज हो गया, ठीक है। So the American, American journal Time has been chosen one of the following as the person of the year 2015। क्या कह रहा है, कहना क्या चाह रहा है? कहना यह चाह रहा है कि भाई साहब करंट अफेयर्स तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। अब कह रहा है कि अमेरिकन जर्नल ने 2015 के समय में किसे one of the following the person of the year कौन थे? Angela Merkel, Barack Obama, Narendra Modi, Margaret Thatcher. कौन थे? Who, who was it? So it was Angela Merkel. Angela Merkel को इस साल 2023 में कोई अवार्ड मिला है क्या? एंजेला मर्केल को इस साल कोई अवार्ड मिला है? ओके, ये कह रही थी तारा, तो मेरे को लगा थर्टी है छत्तीसगढ़ की लास्ट डेट और मैंने फिल नहीं किया।
मैंने भी नहीं किया फिर, सोनम भी छूट गई, सोनम का भी छूट गया, तारा का भी छूट गया, कोई बात नहीं यार। आ, मैंने, मैं कह रहा था ना, एक छोटी सी बात शेयर करनी है। शेयर ये करना था कि मैंने तो तैयारी भी शुरू कर दी थी, कोई बात नहीं। छोटी सी बात ये होती है, आ, मेरे घर पे एक डायलॉग कहा जाता है, ठीक है, डायलॉग कहा जाता है, डायलॉग की कहावत की जाती है कि समय से पहले और नसीब से ज़्यादा नहीं मिलता है। तो हो सकता है आपका नसीब कहीं और लिखा है, हो सकता है कहीं और पे आपका एग्ज़ाम, हो सकता है कि आपका एग्ज़ाम, आपका सीट, आपका जज की कुर्सी कहीं और पे लिखी हो गई होगी, ठीक है। तो कोई बात नहीं, it's all okay, it's all okay. So listen to me all of you, हिम्मत मत हारो, हिम्मत मत हारो, कोई बात नहीं है। एक एग्ज़ाम गया है दूसरा आएगा, एक एग्ज़ाम गया है दूसरा आएगा, <clears throat> एक एग्ज़ाम गया है। आ, जब भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे होते हो तो ये याद रखो कि आपको कुछ चीज़ें, आपको कुछ क्वालिटीज़ अक्वायर करनी पड़ेगी ही अभी से ही, ठीक है। तो ठीक है, कुछ आपको ऐसे क्वालिटीज़ होते हैं जो आपको अक्वायर करना पड़ेगा, उसमें से सबसे वाह, मेरे नाम से कमेंट आया है, ओके। कब तक कब तक वैकेंसी आएगी? एक से दो महीने में, ठीक है, दो महीने तक, ठीक है। सो, सबसे पहले आपको रखना होगा पेशेंस। बिना पेशेंस का बहुत ज़्यादा दिक्कत है। हमेशा देखा गया है आगे के समय की जो भी सक्सेसफुल लोग रहे हैं उनमें पेशेंस रहा है हमेशा से। पेशेंस रखिए आप, पेशेंस रखिए कि अच्छा टाइम आएगा, कोई बात नहीं, अभी ख़राब समय चल रहा है या नॉर्मल समय चल रहा है, एवरेज समय चल रहा है, बट जब अच्छा टाइम आएगा ना यार, तो ट्रस्ट मी बहुत अच्छा रहेगा, ट्रस्ट मी बहुत अच्छा जाएगा, सब अच्छा लगेगा। क्योंकि जब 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 रिज़ल्ट आ जाएगा और वो खुशी मिलेगी, वो सेटिस्फैक्शन मिलेगा, तो ये सारी चीज़ें गायब हो जाएंगी कि कितनी मेहनत करी, किसी ने क्या बोला, किसी ने क्या सुना, सारी चीज़ें गायब हो जाती हैं। तो अभी मेहनत करो आप। प्लीज़ आंसर मी, झारखंड में कब तक वैकेंसी आएगी? मैंने बताया आपको आ, अमित, ठीक है, मैंने अमित आपको बताया कि दो महीने के आसपास उम्मीद है, मैंने क्लास के स्टार्टिंग में बताया था, दो महीने के आसपास उम्मीद है कि नोटिफिकेशन आ जाएगी, ठीक है। दूसरी बात है, देखो ये बहुत कम ही लोग सीख पाए हैं, बट जो सीख गए हैं ना वो बहुत आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। अवॉइडिंग ट्रबल, अवॉइडिंग ट्रबल। और तीसरा बात होता है परसीवेरेंस। एग्जाम में अगर आपको सक्सेस पाना है तो ये तीन क्वालिटीज़ एकदम ही ज़रूरी है आपका, ठीक है, आ, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये तीन चीज़। पहला है पेशेंस रखो, पेशेंस के बिना कुछ नहीं है। मगर ये बात सोचो कि अगर अभी पेशेंस रख के अगर आपने एक साल, बस वन ईयर, बस वन ईयर अगर आपने अच्छे से कर लिया, one year you did nicely, एक साल अगर आपने अच्छे से पढ़ाई कर ली है तो रिजल्ट होगा और आगे के पचास, चालीस से पचास साल जितनी आपकी ज़िंदगी है वो सिक्योर हो जाएगी। तो ये सोचो, इन इन सालों के बारे में सोचो, इसके बारे में मत सोचो। दूसरी बात, परसिवेरेंस। परसिवेरेंस क्या होता है? <clears throat> हर दिन, हर दिन जब सुबह उठते हो और मन कहता है आज नहीं पढ़ेंगे, आज मौसम बहुत अच्छा है, आज बारिश हो रही है, आज पकौड़े खाते हैं, आज चाय पीते हैं, आज घूमने चलते हैं, तो दिमाग में एक बात याद रखना कि जब आप घूमने जा रहे हो ना तो एक आदमी यूपीएससी का तैयारी कर रहा है, जब आप घूमने जा रहे हो ना तो एक आदमी अपने सपने के पीछे दौड़ रहा है, जब आप घूमने और चाय पीने जा रहे हो तो एक आदमी है जो बोल रहा है कि अरे जितना घूमेंगे उतने पचास क्वेश्चन एमसीक्यू का हो जाएगा। उस उस इंसान से कैसे जीतोगे? How will you win from that man और दैट गर्ल और that boy? How will you win? You have to work harder और कंटिन्यूअस करना पड़ेगा। लोग आएंगे, लोग कहेंगे तुमसे नहीं होगा, तुमसे नहीं होगा, तुमसे नहीं होगा, देख लेंगे आगे क्या होगा, समय बताएगा, ये सारी बातें कहेंगे। <clears throat> मुस्कुराइए और जाने दीजिए, हमें पता है कि हमें क्या करना है, उस पर फोकस करो, ये चीज़ को मिस नहीं करना है। और तीसरा है अवॉइडिंग ट्रबल, जो कि बहुत लोग बहुत ही <clears throat> बोलते हैं ना एक्सपर्ट होते हैं <clears throat> ट्रबल को लेने में, अट्रैक्ट करने में। तो ट्रबल को अवॉइड करिए क्योंकि ये आपको मेंटल पीस नहीं देगा। ये मेंटल पीस नहीं देगा तो आपको में पेशेंस नहीं रहेगी, पेशेंस नहीं रहेगी तो परसिवरेंस तो छोड़ दो। ये तीनों का कॉम्बिनेशन ही आपको सक्सेस पे पहुंचाएगा। लिख के रख लो ये बात, लिख के रख लीजिए, ये तीनों का ही कॉम्बिनेशन आपको पहुंचाएगा। अगर टेंशन है दिमाग में, कुछ सोच रहे हो, सोच रहे हो, सोच रहे हो, पढ़ाई तो भूल जाओ, होएगा ही नहीं। अगर हर कोई छोटी मोटी बात या कोई कोई भी दोस्त आपको बुला दे, आप चले जाए, आपका टाइम वेस्ट कर दे, परसिवरेंस खत्म। पेशेंस, पेशेंस रहेगा, एक साल तक मेहनत करोगे, दो साल तक मेहनत करोगे, शिद्दत नहीं रहेगी। छः महीना में देखोगे किसी दोस्त का अच्छा जगह जॉब लग गया, कोई दूसरी जगह चला गया, कोई छोड़ के चला गया, कोई इधर चला गया, कोई आप, आपका बेस्ट फ्रेंड है वो आप दोनों ऑफिस में साथ में हो, फिर वो निकल जाए। पेशेंस रखो, पेशेंस रखो, दुनिया बहुत बड़ी है, फिर से मौका मिलेगा, कभी ना कभी तो मिलेंगे ही मिलेंगे। पेशेंस रखिए कि कभी ना कभी तो रिजल्ट आएगा ही आएगा। संडे का एक छोटा सा मोटिवेशन होता है, क्योंकि संडे को लोग अक्सर टाइम को बोलते हैं ना कि हाँ पूरे वीकेंड, पूरे वीक डेज, पूरे हफ्ते मैंने बहुत मेहनत करी है, संडे को मैं आराम करूँगा। नहीं यार, संडे को ज़्यादा मेहनत करो, संडे को ज़्यादा मेहनत करो, ठीक है, वही काम आएगा। चलिए, तो आई होप कि आप समझे हो। <clears throat> अगर समझ गए हो तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। Raghavendra, hi hi Raghavendra, how are you? I hope you all are doing good. और थोड़ी बातें आज कभी-कभी चर्चा में करनी चाहिए, तो चर्चा कर रहे थे, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, है ना, आगे बढ़ा जाए। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। Amravati is being made new capital of which of the following. 2016 का पेपर है, इसीलिए एक दो साल पुराना क्वेश्चन पूछा जा रहा है। कह रहा है अमरावती किसका कैपिटल बनाया गया है, ये तो आपको सभी को पता होना चाहिए। अमरावती किसका कैपिटल बनाया गया है? अमरावती बनाया गया है आंध्र प्रदेश का कैपिटल, ठीक है, आंध्र प्रदेश का कैपिटल बनाया गया है, ये याद रखेंगे आप। आगे बढ़िए। Justice Meenakshi Madan Rai has been sworn as the first women जज of high court of which of the following state. अच्छा, एक, एक छोटा सा आपसे सवाल है, समझिएगा, अगर शायद मैं ही ऐसा सोच रहा हूँ या आप भी ऐसा सोच रहे हो, मुझे जानना है। जब यहाँ पे ऐसे नाम लिखा होता है ना, जस्टिस मीनाक्षी मदन राय, अब अपने नाम पे इमेजिन करो कि अपना नाम के आगे लिखा हो, जैसे मेरे नाम के आगे लिखा हो जस्टिस अमित आनंद, क्या फीलिंग आएगी ना। अब यहाँ पे जैसे मेरे आ, <laughs> आ, नहीं यार, ठीक है, क्या फीलिंग आएगी ना कि अपने नाम के भी जैसे सोनम है, राघवेंद्र है, आ, रोहित है, फिर यहाँ पे तारा है, तो ये सारे लोग, आप लोग अपने नाम के पहले जस्टिस लगा के देखो कितना अच्छा लगेगा, है ना। उस सपने के पीछे दौड़ो ना, उस सपने के पीछे दौड़ो कि मेरे, मुझे अपने नाम के पीछे जस्टिस चाहिए, मैं ऐसा जजमेंट दूंगा या मैं ऐसा जजमेंट दूंगी जो आगे पचास साल बाद भी लॉ स्कूल में पढ़ाया जाएगा, और मेरा नाम भले मैं ना रहूं बट मेरे रहने के बाद भी मेरा नाम आगे चलेगा। इस सपने के पीछे दौड़ो यार, इस सपने के पीछे दौड़ो, ज़िंदगी मुकम्मल लगने लगेगी। एटीन, ठीक है, मीनाक्षी मदन राय जी आई थी सिक्किम में, जो फर्स्ट वुमेन जज ऑफ हाई कोर्ट बनी थी सिक्किम की, ठीक है। Which of the following of which of the following writer Wings of Fire, Wings of Fire बहुत अच्छी बुक है और बहुत अच्छी बुक लिखी गई है। विंग्स ऑफ फायर मैंने पढ़ा भी है और ये बुक लिखी गई है हमारे वेरी वेरी लविंग, मतलब मैं जानता हूँ कि इनके हेटर्स हैं ही नहीं, मतलब कहीं हेटर्स नहीं है, सर ए पी जे अब्दुल कलाम।
Mark my words, I said sir APJ Abdul Kalam, sir APJ Abdul Kalam, बिल्कुल सर है, ठीक है। Cristiano Ronaldo has recently been voted as the number 1 footballer. He hails from. Ronaldo साहब कहाँ के रहने वाले हो यार? देखो आई लव फुटबॉल, ठीक है, I am a fan of Messi, मैं मेसी का ज़्यादा बड़ा फ़ैन हूँ, but, but Ronaldo is a wonderful player, wonderful player. Messi is gifted, Ronaldo has made himself that, तो I will always admire him. तो कहाँ के रहने वाले हैं रोनाल्डो साहब? पोर्टुगल के रहने वाले हैं। अर्जेंटीना से कौन थे? मेसी थे। ब्राज़ील से कौन है? नेमार है। जर्मनी से कौन थे? ओजिल थे। ओजिल, जर्मनी की तो पूरी टीम ही बहुत ही भयंकर है, बहुत ही भयंकर है। वैसे अब नहीं, अब बेल्जियम ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। तो अगर इस पे डिस्कशन करना हो कौन टीम ज़्यादा अच्छी है, तब तो मैं बहुत आगे हूँ, ठीक है। आगे आइए, क्वेश्चन नंबर 21 कहता है क्या? अरे क्या कहता है, क्या कहता है? ये देखो, ये देखो, है ना, जादू देखा। चलो क्वेश्चन नंबर 21 पे आ रहे हैं ना, 21 पे आ रहे हैं। देखा जाए क्या कह रहा है, क्या कह रहा है कोई 21। देखिए ओजिल, बहुत बढ़िया, अरे वाह, Mesut Ozil, yes very nice. चलो ये बताओ, A magistrate has the power to direct the police to investigate into an offense in CRPC is given under 156, 1, 2, 3. सारे के सारे प्रोविजन 156, ये याद रखिए 156 बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है सीआरपीसी का। 156 is a very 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 important provision under CrPC. और ये बात कहता है मजिस्ट्रेट साहब कहता है कि पुलिस को आप, पुलिस जो भी उनके जुरिस्डिक्शन में जो भी पुलिस होगा, उनके जुरिस्डिक्शन में जो भी पुलिस होगा उसको कहा है कि इन्वेस्टिगेट करिए जो ऑफेंस पे। ये बात कहा गया है 156 क्लॉज नंबर 3 में, 156 के क्लॉज नंबर 3 में कहा गया ये बात, 156 clause number 3। Under the scheme of CrPC, non-cognizable offences are non-cognizable. Cognizance मतलब होता है संज्ञान लेना, कॉग्निजेंस मतलब क्या होता है? संज्ञान लेना। नॉन कॉग्निजेंस मतलब उसका संज्ञान आप नहीं ले सकते हो। तो मुझे उसके लिए पहले मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट साहब का चाहिए होगा क्या? कंसेंट, उनका एसेंट, उनका अप्रूवल चाहिए होगा। तो under the scheme of CrPC non cognizable offences are private wrong, public wrong, both private and public wrong, none of the above. चलो इसका जवाब बताओ। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22, नॉन कॉग्निजेबल होते हैं प्राइवेट रॉन्ग्स की तरह। अब आप बोलिएगा सर ये कैसे? आप जाके एक बार पढ़िए सेक्शन नंबर 2 का क्लॉज नंबर एल, सेक्शन का सेक्शन 2 क्लॉज एल पढ़ेंगे आप सीआरपीसी का, you will get the answer. Section 2 clause L पढ़िए, आपको जवाब मिलेगा ही मिलेगा, कंफर्म मिलेगा, ठीक है। प्राइवेट रॉन्ग की तरह उसे हम रखते हैं। आगे आइए। Under section 159 CrPC the magistrate has the power to, 159 CrPC में मजिस्ट्रेट के पास कैसा पावर है, है भी या नहीं पावर है? पहला, depute any magistrate subordinate to him to hold a preliminary inquiry, direct investigation by the police. दोनों, दोनों करवा सकता है। सेक्शन 159 सीआरपीसी में मजिस्ट्रेट के पास पावर है कि वो अपने से छोटे सबऑर्डिनेट मजिस्ट्रेट को पावर, आ, डायरेक्ट करेगा कि आप इंक्वायरी बैठाइए। दूसरा, ये, ये भी कर सकता है कि पुलिस को बोलेगा कि भाई साहब इन्वेस्टिगेशन करो सीधा। ये दोनों बातें कह सकता है 159 सीआरपीसी में। आगे आते हैं, under section 167 CrPC the nature of custody can be altered from judicial custody to police custody. Judicial custody से पुलिस कस्टडी में चेंज कर सकते हैं एंड वाइसे वर्सा, इधर से भी ऐसे भी चेंज हो जाएगा, ऐसे भी चेंज हो जाएगा। तो ये कब हो सकता है? During the period of first 7 days, पहले 7 दिनों में, पहले 15 दिनों में, पहले 14 दिनों में, पहले 10 दिनों में। बहुत ही माइन्यूट क्वेश्चन है, जिसने भी माइन्यूटली पढ़ा है उसे जवाब रहे पता रहेगा, पता रहेगा। कह रहा है, मैं फिर से क्वेश्चन आपके लिए रिपीट करता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि जुडिशियल कस्टडी से पुलिस कस्टडी में ऑल्टर कर सकते हैं, या तो पुलिस कस्टडी से जुडिशियल कस्टडी में ऑल्टर कर सकते हैं, मगर वो पहले के कुछ समय में, मतलब जब स्टार्ट होता है उसके स्टार्टिंग में ही आप कर सकते हो। तो कितने दिनों में? 7 दिन, 10 दिन, 14 दिन, 15 दिन। सेक्शन 167 कहता है कि पहले 15 दिनों में आपके पास ये पावर है, फर्स्ट 15 डेज, 15 दिनों में आपके पास ये पावर है कि आप जुडिशियल कस्टडी से पुलिस कस्टडी में चले जाएँ, या तो पुलिस कस्टडी से जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाएगा। तो ये क्या मतलब हमारे जो, जो गिल्टी, जो अक्यूज होता है उसके मर्जी पे होता है क्या? ऑब्वियसली नॉट, जज साहब करेंगे, राइट। देखो जज साहब मैं बोलता हूँ, जज साहब या जज साहिबा दोनों ही हैं, ठीक है। Okay, hi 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 Pihu, okay ठीक है, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए।
थोड़ा और जूम इन कर लेते हैं, ठीक है। अब बताइए जॉइंट ट्रायल, जॉइंट, ओके ये वाला छूट गया था, हाँ ठीक है। Cognizance of offence of defamation under chapter 21, defamation. अच्छा ये बताओ डेफेमेशन प्राइवेट या पब्लिक है? पहला क्वेश्चन, डेफेमेशन प्राइवेट रॉन्ग है या पब्लिक रॉन्ग है? कैसा रॉन्ग है? हाउ, कैसा रॉन्ग है? प्राइवेट है या पब्लिक है? क्रिमिनल नेचर का है या सिविल नेचर का है? डेफेमेशन बताइए, पहले इसका जवाब बताइए आप, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। हेलो फ्रेंड्स, ठीक है, ओके, प्राइवेट रॉन्ग है। चलो मेरे को एक, एक प्राइवेट रॉन्ग आया है आंसर में, और सभी से जवाब है मेरा। क्वेश्चन सिंपल सा समझो, प्राइवेट प्राइवेट, रोहित कह रहे हैं बोथ, अच्छा ठीक है। सिविल और क्रिमिनल में अंतर क्या है? सिविल और क्रिमिनल में अंतर क्या है? सिविल में क्या होता है? कंपनसेशन दिया जाता है। सिविल में क्या होता है? कंपनसेशन दिया जाता है। क्रिमिनल में क्या होता है कि पनिशमेंट में आपको या तो जेल हो जाती है, उससे रिलेटेड आपको पनिशमेंट जो होती है वो होती है किसमें? क्रिमिनल में, है ना। डेफेमेशन जो है, सभी लोग सीख लें आप अच्छे से, डेफेमेशन आप कहाँ पढ़ते हो? सेक्शन नंबर 499 और 500 में पढ़ते हो क्या? आईपीसी में पढ़ते हैं क्या आप? और टॉर्ट्स में भी पढ़ते हो क्या? पढ़ते हो या नहीं पढ़ते हो? पढ़ते हो या नहीं पढ़ते हो? बिल्कुल पढ़ते हो। डेफेमेशन प्राइवेट रॉन्ग भी है, पब्लिक रॉन्ग भी है। तो डेफेमेशन भी क्रिमिनल चार्जेस भी लग सकते हैं और सिविल चार्जेस भी लग सकते हैं, दोनों लग सकता है। लॉ गिरी विथ अमित, ठीक है अमित, बहुत सही जवाब, वेरी गुड अमित। अच्छा लगता है यार कोई कहे वेरी गुड अमित, है ना, खुद को खुद की तारीफ करना अच्छा लगता है। कह रहा है cognizance of offence of defamation under chapter 21 of IPC can be taken on a complaint made by the aggrieved person, on a police report, suo motu, all of the above. बहुत ही आसान जवाब है। क्या होगा? कहता है, क्लियरली कहता है कि जब भी डेफेमेशन का केस करना होगा तो जिस इंसान को डिफेम किया गया है, जो अग्रीव्ड है, जो अग्रीव्ड है वही जाके केस फाइल करेगा। और जो अग्रीव्ड है वही जाके केस फाइल करेगा। अभी अडानी आ, जो है अडानी, नाम तो सुने होगा, अडानी को क्लीन चिट दे दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि उन्होंने जो भी डेप्स थे वो सारे पे कर दिए। तो अडानी ने केस किया था एक फॉरेन फर्म पे जो कि सारी चीज़ों पे एक तरह से <clears throat> कंट्रोल रखती है और मॉनिटर करती है, उस पर केस किया था डेफेमेशन का। तो उस पर केस किसने किया था? अडानी ने किया था। सुओमोटो तो नहीं कोर्ट केस कर लेगा, नहीं करेगा। अग्रीव पर्सन, ये बात लिखी गई है सेक्शन नंबर 199 क्लॉज 1 ऑफ सीआरपीसी में, 191, 199 क्लॉज 1 सीआरपीसी में लिखा गया है, इससे आप पढ़ सकते हैं। सुमोटो नहीं होता है, ठीक है, जब अग्रीव करेगा केस तभी होगा। Joint trial of several person is permissible. बहुत सारे पर्सन है, A B C D E, और सबका केस, सबने केस किया एफ के अगेंस्ट। तो हमने क्या बोला कि पांच केस करने से अच्छा एक ही केस कर लेते हैं, जॉइंट ट्रायल कर लेते हैं सेवरल पर्सन का। इस बात की अनुमति, इस बात की अनुमति किस सेक्शन में दी गई है? क्वेश्चन आपके सामने ये है। इस बात की अनुमति कहाँ पे दी गई है? तो ये दी गई है सेक्शन नंबर 223 सीआरपीसी में। सेक्शन नंबर 223 सीआरपीसी में दी गई है। कहता है rule autrefois acquit autrefois convict is contained in. पहले ही बताओ, ये जो ऑट्रेफोइस अक्विट ऑट्रेफोइस कन्विक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन में किस आर्टिकल में दिया गया है? कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में दिया गया है autrefois acquit autrefois convict? Under which provision of the constitution? Listen to me very carefully, जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ ये आप समझ के रखेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। कहाँ पे दिया गया है, कहाँ पे दिया गया है, किस प्रोविजन में दिया गया है? Question number 27। Very good Tara, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आपको याद क्या रखना है, अब जैसे मैं आपको बताऊं कुछ बात, एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूँ, ठीक है, देखिएगा एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे ये जो ऑट्रेफोइस कॉन्विक्ट है, ऑट्रेफोइस अक्विट एंड कन्विक्ट, ये बात सेक्शन नंबर 300 सीआरपीसी में दे रखी है। यही बात आर्टिकल नंबर 20 क्लॉज 2 कॉन्स्टिट्यूशन में दे रखा है, Indian constitution act, Indian constitution ऐसे कर लेते हैं, सी ओ आई कर लेते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India. वैसे ही आप जाओ देखोगे रेस जुडिकाटा का जो प्रोविजन है ये दे रखा है सेक्शन नंबर 11 सीपीसी में, और यही बात दे रखा है सेक्शन नंबर 40 इंडियन एंड एविडेंस एक्ट पे दे रखा है। एक कंसेप्ट दो जगह, एक टॉपिक दो जगह। तो जहां पे आप देखो यार, लॉ एक ऐसी चीज़ है ना कि अगर आपने अकेला अकेला इसको पढ़ा तो ये कभी नहीं समझ आएगा, ठीक है, कभी ये कभी भी समझ नहीं आएगा। तो लॉ एक ऐसी चीज़ है जिससे हमेशा साथ में पढ़े आप, दूसरे दूसरे के साथ। देखिए जैसे very good, very good Tara, CPC section 11, evidence act section number 40, अलग अलग पढ़िए, ठीक है, अलग अलग पढ़े और फिर सबको मर्ज कर दिया कि अच्छा यहाँ पे वाली बात यहाँ पे भी दी गई थी तो वहाँ पे मैंने लिख दिया सेक्शन 300 सीआरपीसी के बॉल में लिख दिया मैंने आर्टिकल नंबर 20, सेक्शन नंबर 40 इंडियन एविडेंस के पास लिख दिया मैंने सेक्शन नंबर 11, कहीं पे बार है तो वो बार के बारे में प्रोविजन डाल दिया मैंने। तो मिला के पढ़ेंगे आप, मिला के पढ़ेंगे, ठीक है। आगे आइए, तो ये बात, इसका जवाब हमें मिल गया, इसका जवाब हमें मिल गया सेक्शन नंबर 300 और सीआरपीसी 300 में, ठीक है, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो, सही जा रहे हो। आगे आइए, in which of the following, in which of the following cases the Supreme Court held that the High Court cannot directly entertain bail application of POTA, POTA accused without its refusal by special court. अब आ गया लैंडमार्क केस के बारे में, लैंडमार्क केस के बारे में, लैंडमार्क केस के बारे में देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 28, ये बात कहा गया था स्टेट ऑफ गुजरात वर्सेस सलीम भाई अब्दुल गफर शेख में, सलीम भाई अब्दुल गफर शेख में। अ लीगल क्या कह रहा है, a legal remembrancer, a legal remembrancer can not be made ex officio public prosecutor, this was held in. ये भी लैंडमार्क केस के बारे में पूछा गया है और ये बात कही गई थी <clears throat> state of Kerala versus Karivittil Krishnan, no, V Ramachandran इसमें भी नहीं था। सही जवाब होगा none of the above. A legal remembrancer cannot be made ex officio public prosecutor. This was not held in the cases given in the option. Urgent cases of nuisance or apprehended danger falls under. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि अर्जेंट केस आता है न्यूसेंस का। बहुत बार आप देखते होगे कि घर पे आप बैठे हो आराम से और घर के रोड के उस साइड कचरा फैला दिया गया, ठीक है, कचरा फैला दिया गया, पूरा कचरा फैला दिया गया और बारिश का मौसम है तो बारिश के मौसम में आ, कहते हैं ना कि नेचर को जो आप दोगे वही नेचर आपको वापस देगी। It is the law of karma, ठीक है, नेचर को जो आप दोगे वही नेचर आपको वापस देगी। तो क्या हुआ कि रोड के दूसरे साइड उन्होंने पूरा कचरा फैला दिया। वो कचरा क्या हुआ, बारिश में वो कचरा फिर वापस रोड पे आने लगा, रोड से इधर आने लगा, फैलने लगा और बदबू बढ़ने लगी। ये सब क्या है, ये सब पब्लिक न्यूसेंस है। तो अब अर्जेंटली इस पे जाके मुझे केस करना हो कि सर जल्दी से जल्दी कचरा हटाइए, क्या हो रहा है, बीमारी फैल रही है। आप अगर कोई दिल्ली में रहा है तो उसे पता होगा कि दिल्ली में एक कचरे का पहाड़ है, ठीक है, बहुत दूर से दिखता है वो, ठीक है, बहुत दूर से दिखता है। और, uh, it a report given by a very, uh, like, uh, a good institute, एक रिपोर्ट दी गई थी, इंडियन इंस्टीट्यूट है और एल्स या, या फॉरेन की है, आई डोंट रिमेंबर, बट उसके हिसाब से कि उस कचरे के ढेर के 5 किलोमीटर रेडियस तक जो भी लोग रह रहे हैं उनकी लाइफ की एक्सपेक्टेंसी ऑलरेडी कम हो रही है, हर दिन, हर दिन कम हो रही है। तो ये क्या है, ये न्यूसेंस है। अगर मैं वहाँ का मजिस्ट्रेट रहा और मेरे पास एक कंप्लेंट आएगी कि सर ये कचरे का ढेर जो है इसे हटाना है क्योंकि इससे पाँच, पाँच किलोमीटर बहुत होता है दिल्ली में, दिल्ली में क्या कहीं पे भी 5 किलोमीटर एरिया में नहीं भी तो 30 40 50 हज़ार लोग रह रहे होंगे आराम से, उन सभी की लाइफ एक्सपेक्टेंसी ख़राब हो रही है, ठीक है। और सही में बहुत बड़ा पहाड़ है वो, मतलब दूर से बस देखो तो बस कचरा दिखता है और ऊपर 100-200 पक्षी दिख रहे होते हैं, पता नहीं क्या ज़िंदगी है वहाँ पे, क्यों नहीं हटाया जा रहा है। तो अर्जेंट केसेस, वैसे केसेस न्यूसेंस में आते हैं, तो वो सारे सारे कहाँ पे आएंगे, सेक्शन नंबर कहाँ पे जाएगा, क्वेश्चन नंबर 30 कहाँ पे जाएगा, अब जाएगा सेक्शन नंबर 144 सीआरपीसी के अंदर, section 144 CrPC. When warrant also cannot be executed, the court may proceed under. When warrant also cannot be executed, तब कोर्ट कहाँ जाएगा? अगर वारंट एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा है तब कोर्ट कहाँ जाता है? तब कोर्ट जाता है सेक्शन नंबर 82 एंड 83। बहुत टाइम लगेगा सर उसे हटाने में, ठीक है वो टाइम लगेगा, ठीक है बहुत टाइम तो लग जाएगा, मगर सोचो ना कि 20-30 हज़ार लोगों की ज़िंदगी से तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, है ना। <clears throat> चलो सेक्शन 82 एंड 83, यार समाज के लिए कुछ करना है, ठीक है, समाज के लिए कुछ करना है, कुछ तो बेहतर करना है। अब आता है प्ली बार्गेनिंग। प्ली बार्गेनिंग एक चैप्टर ऐड किया गया था 1973 क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2005 से। ये बात कहाँ पे लिखी गई है, प्ली बार्गेनिंग का चैप्टर नंबर क्या है, सेक्शन नंबर क्या है, ये पूछा रहा है। सीधा क्वेश्चन पूछा रहा है, जिसको पता है वो सीधा जवाब बता सकता है। अब देखो कंफ्यूज करने के लिए क्या है, 265 ए से तो स्टार्ट हो ही रहा है, खत्म कहाँ होता है, एल पे खत्म होता है। जिसे पता है उसका सही जवाब आएगा, जिसे नहीं पता है वो गड़बड़ी कर देगा। तो 265 ए से एल तक होता है plea bargaining. A magistrate may under section 252 or, or section 255 of CrPC convict the accused of any offense triable under 252 से 256 के अंदर, सॉरी 252 से 255 के अंदर convict the accused of any offense, वो ऑफेंस कहाँ पे मेंशन होना चाहिए, किस ऑफेंस के ऊपर की बात कर रहा है ये, ये बात कर रहा है offence number chapter, offence given under chapter number 20, offence given under chapter number 20, ठीक है, आगे आइए। In which of the following cases the Supreme Court held that the FIR was not a substantive evidence and could only be used as a corroborative एविडेंस। ठीक है, 34 क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, क्वेश्चन नंबर 34 आप देखिएगा तो ये जो केस है ये एक लैंडमार्क केस है, ठीक है, और इसका नाम आप याद रखिएगा, C Magesh versus state of Karnataka 2010। इसमें क्लियरली कहा गया था कि एफआईआर को आप सब्सटैंटिव एविडेंस की तरह नहीं लिखिएगा। एफआईआर क्या होता है? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। मैंने फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट में दे दिया है सारी चीज़ें, बट वो मेरी बनावटी चीज़ें हो सकती है। मैंने जो भी चीज़ें लिखवाई हो सकता है वो बनावटी हो, तो सब्सटैंटिव नहीं रखते, उसे कोराबोरेटिव फॉर्म में रखेंगे हमेशा। आप कोराबोरेटिव फॉर्म में आप याद रखेंगे। In summon cases and inquiries, <clears throat> in summon cases and inquiries, memorandum is the only, memorandum क्या होता है समन केसेस में? The memorandum is only a record of evidence. एक रिकॉर्ड ऑफ एविडेंस की तरह एक्ट करता है मेमोरेंडम, रिकॉर्ड ऑफ एविडेंस की तरह एक्ट करता है मेमोरेंडम। आ गया ये। चलिए तीन क्वेश्चन बैक टू बैक, <clears throat> सभी लोग तीन क्वेश्चन बैक टू बैक। आज मुझे लग रहा है ना कि ज़्यादातर बच्चे आज घर पे बैठ के चाय पकौड़ा खा रहे हैं, ठीक है, मेरे को दिख रहा है, फीलिंग आ रही है मेरे को ऐसी। अच्छी बात है, चाय पकौड़े कॉफ़ी पीजिए, बिल्कुल एंजॉय करिए, मौसम है, मगर जब जज की कुर्सी पे बैठ के चाय पकौड़े खाएगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, तब हर दिन बारिश लगेगी, है ना। If the accused is not acquitted under section 232 CRPC, then the court calls upon him to enter on his defense, his counsel, his version, his statement. Question number 36. Question number 36. If the accused is not acquitted, if the accused is not acquitted, अगर एक अक्यूज को हम नहीं अक्विट किए हैं 232 में, तो वो अपने डिफेंस के लिए जा सकता है, his defence. In case of anticipatory breach of contract, an aggrieved party, an aggrieved party has the right to claim performance at any time, cannot claim any remedy as performance is still executory, may wait till the date of performance, does not have the right to terminate the contract. क्या होगा? एंटीसिपेटरी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है। देखो यहाँ पे कॉमेडी भी चल रही है कमेंट सेक्शन में, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, है ना। चलो अब ये बताओ, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है, ये एंटिसिपेट कर लिया है मैंने, मुझे पता है कि आगे होने वाली है गड़बड़ी और मैंने एंटिसिपेट कर लिया है। तो अग्रीव पार्टी क्या करेगा? Aggrieved party has the right to claim performance at any time. Aggrieved party बोलेगा कि भाई साहब मुझे डर लग रहा है कि आप तो कुछ गड़बड़ी करने वाले हो, तो एक काम करो ना यार, जो मैंने कहा है उसे कर दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। तो क्या करेगा? क्लेम करेगा।
Which of the following statement is not correct? Acceptance must be communicated. Acceptance must be in writing. Oral acceptance is a valid acceptance. Acceptance must be in prescribed manner. 38 बहुत ही सिंपल सा बात है कि हमेशा ये कहता है acceptance must be in writing. नहीं यार, ज़रूरी नहीं है कि लिखित हो, कह के भी तो बोल सकते हैं कि हाँ मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं कि लिखित हो। ये बात कहाँ लिखी गई है? ये बात लिखी गई है section number 7 Indian contract act में। Restitution, the principle restitution stops when repayment begins. ये कहाँ पे है? Can be applied against, can be applied against an alien enemy, an incapable person, lunatic and idiots, minor. Minor किसके लिए? रेस्टिट्यूशन स्टॉप्स, रेस्टिट्यूशन रुक जाता है जब रीपेमेंट करने लगते हैं। ये बात बस माइनर्स के लिए एप्लीकेबल है। Alien enemy no, incapable person no, lunatic idiots no, only minors, only minors, बस माइनर के लिए होता है। Promissory estoppel is sometimes spoken of as a substitute for promissory estoppel को क्या बात, क्या बात, अरे यहाँ पे जवाब तो सही सही आ रहे हैं, बहुत ही बढ़िया, very good. Promissory estoppel is sometimes spoken, spoken as a substitute for, किसके सब्सटीट्यूट में हम प्रॉमिसरी एस्टॉपल को देखते हैं? तो promissory estoppel is sometimes spoken as consideration. Agency होता तो क्वासी कॉन्ट्रैक्ट हो जाता। कोर्जन और novation is a feature, coercion is a feature under which a contract becomes voidable, whereas novation is the alteration made in a contract. तो चारों बातें, चारों की जानकारी आपको होनी चाहिए, चारों की चारों की जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है, ओके। आगे, a change of nature of obligation of a contract is known as, same question अभी मैं वही कह रहा था, वही क्वेश्चन इन्होंने दे दिया। चेंज जो होता है उसे कहते हैं नोवेशन, जो कि सेक्शन नंबर 62, सेक्शन नंबर 62 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में दे रखा है। कॉन्ट्रैक्ट के क्वेश्चन आप कंपैरेटिवली देखिए तो इजी होते हैं। Notice in the newspaper inviting tender, ये क्या होता है? An invitation to proposal, an invitation to proposal. Paper में लिखा रहता है ना, आजकल बहुत कुछ लोगों की शादियां नहीं हो पा रही हैं और कुछ लोग करना नहीं चाह रहे हैं, तो वहाँ पे पेपर में लिखा रहता है, एक तो बहुत ही अजीब डिस्क आ, <laughs> एक तो बहुत ही अजीब तरीके से वो अपना डिस्क्रिप्शन, आ, डिस्क्रिप्शन देते हैं कि लड़का ये है, लड़का गोरा है, लड़का की हाइट ये है, लड़का इतना कमा रहा है, लड़का का, आ, धर्म क्या है, उसका कास्ट क्या है, ये सारी चीज़ें दे देते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें दे देते हैं, सारी चीज़ें लिख देते हैं। तो क्या है, वो लोगों को ऑफर कर रहे हैं कि आओ शादी करो, या इनविटेशन दे रहे हैं। वो एक इनविटेशन है, इनविटेशन टू प्रपोजल है। That newspaper column वो एक इनविटेशन होता है प्रपोजल के लिए, an invitation to the proposal, an invitation to proposal. आगे, examine the following statement. Every contract is an agreement, बिल्कुल। Every agreement is a contract, बिल्कुल नहीं। Every lawful civil obligation is a contract, अच्छा। Every contract has a legally enforceable civil obligation, अच्छा। Examine the following statement, question है ये इनकम्प्लीट, क्वेश्चन है ये इनकम्प्लीट क्योंकि यहाँ पे क्लियर कौन सा सर आपने भी दिया पेपर में क्या? अच्छा मैंने, हाँ हाँ हाँ, खुदकिस्मती है कि ऐसी कभी नौबत नहीं आई मुझे, ठीक है। देखिए, examine the following statement at which and which one is correct. Correct बताने का बोल रहा है तो करेक्ट होता है कि every contract is an agreement. ये हुआ कॉन्ट्रैक्ट, ये हुआ अग्रीमेंट, ठीक है। तो every agreement is not a contract but every contract is an agreement, ये बात आप याद रखेंगे। One is the genus, other one is the species, one is the genus, other one is the species. मतलब एक के अंदर वो आता है, अग्रीमेंट के अंदर होता है कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर अग्रीमेंट नहीं होता है, ये बात आप याद रखिएगा। आगे बढ़े, ठीक है। दूसरा पॉइंट, इनमें से और कोई सही लग रहा है क्या? इनमें से कोई और सही लग रहा है क्या? कोई और सही लग रहा है? ये भी सही है। Every contract has a legally enforceable civil obligation. Contract में जो भी बातें लिखी गई है वो ऑब्लिगेशन होती है पार्टीज के ऊपर उसे एग्जीक्यूट करने के लिए। अगर वो नहीं कर रहे तब हम जाते हैं कोर्ट के पास कि सर इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करा था, अब ये मान नहीं रहे, अब ये मान नहीं रहे, है ना, अब ये मान नहीं रहे। तो नीचे देखिए, which of the following statements are correct, कौन कौन सही है? पहला एंड चौथा, कौन सा होगा? One and four, one and four, one and four, one and four, number A, number A, ठीक है। आगे आइए, दो केस लॉज है, दोनों केस लॉज को आप याद रख लें, दोनों का दोनों याद रखिए। कहता है Union of India versus Madala Thatheras is an illustration where the, the tender was in the form of standing offer. B. The rule laid down in Adam versus Lindsell was approved by the House of Lords in Dunlop versus Higgins. ये दोनों केस लॉ को आप याद कर लेंगे, ये दोनों केस लॉ को आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे, which of the following, which of the following agreements is held to be opposed to public policy?
पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट होना है, ठीक है। The arbitration clause for the application of foreign law, payment in foreign currency, agreement for payment of less salary, agreement for payment of less salary. सुनने में ही पता चल रहा है कि मिनिमम वेजेस ही नहीं दे रहे हैं, मिनिमम वेजेस ही नहीं दे रहे, अगर अग्रीमेंट में झूठ कहने की बात कर रहे हैं तो वो पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट होगा। 46 का सही जवाब है बी, सी, सॉरी 46 का सही जवाब है C. Question number 47, the facts of Griffith versus Brymer would also attract section 20 and facts of Crale versus Henry attract. क्या बात है, क्या बात है। क्वेश्चन कह रहा है कि जैसे ग्रिफिथ वर्सेस ब्राइमर अट्रैक्ट करता है सेक्शन 20 को, वैसे ही क्रेल वर्सेस हेनरी अट्रैक्ट करता है किस सेक्शन को? तो ये करता है सेक्शन नंबर 56 को। सेक्शन नंबर 56 किस बारे में है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। Section 56 of the Indian Contract Act mentions about which feature of contract? Kindly tell in the comment section. Comment section में बताएं और फिर आगे बढ़िए। आगे देखिए, the obligation to restore, the obligation to restore advantage in a void agreement is provided by, is avoid, is provided by. Obligation होता है कि जो भी एडवांटेज मिला है, जो भी फायदे हुए, इसको रिस्टोर करने की किसी वॉइड अग्रीमेंट में ये बात कही गई है सेक्शन नंबर 65 of Indian Contract Act, section number 65 of Indian Contract Act. Impossibility, very good. The doctrine of frustration, the doctrine of frustration दिया गया है सेक्शन नंबर 56 में। आ गया ये। A continuing guarantee, continuing guarantee कहाँ पे दिया गया है? A continuing guarantee under section 130, 130 में दिया गया है, 129 में भी है कुछ, ये आपको पता होना चाहिए। So continuing guarantee mention under section 130, 130 में जो कंटिन्यूइंग गारंटी के बारे में बात की गई है वो किस बारे में है? वो इररिवोकेबल है, रिवोकेबल है या क्या है? एब्सोल्युटली रिवोकेबल है, क्या है ये? A continuing guarantee under section 130 is revocable. ये याद रखोगे आप कि रिवोकेबल है, मगर as regard to future transaction पे एब्सोल्युटली नहीं होता है, एब्सोल्युटली बिल्कुल भी नहीं होता है। आ गया ये। चलिए आज हम लोग सेक्शन नंबर 52 तक करेंगे और कल फिर हम लोग बाकी के 48 क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। तो जल्दी से तीनों का जवाब बताना है, जल्दी से तीनों का जवाब बताइए। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है for the purpose of pledge, pledge security की तरह होता है बेलमेंट में, ठीक है। The delivery of possession of goods may be what?
For the purpose of pledge the delivery of possession of goods has to be actual, has to be actual. A valid lease can be determined by, a valid lease can be determined by efflux of time, efflux of time. There can also be sale by estoppel, ownership by estoppel, fraud by estoppel, possession by estoppel. There can also be sale by estoppel होगा सही जवाब, सेल बाय एस्टॉपल होगा सही जवाब, सेल बाय एस्टॉपल। ठीक है, अब देखो हमने क्या क्या किया आज। आज हमने किया इंग्लिश, आज हमने किया थोड़ा करंट अफेयर्स, थोड़ा सीआरपीसी और किया है कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट तक कर लिया। अब आगे चलेगा, यहाँ पे आपका आएगा एविडेंस एक्ट, आपका आएगा सीपीसी, आपका आएगा आईपीसी। तो ये जो सारे क्वेश्चंस हैं ये आपके आएंगे नेक्स्ट क्लास में, हम लोग इसे कंटिन्यू करेंगे, Jharkhand Judiciary स्पेशल। ठीक है, एक बार क्वेश्चन का फॉर्मेट समझ गए तो क्वेश्चन कैसा पूछा जा रहा है वो आपको समझ आ जाएगा, और एक बार आप क्वेश्चन समझ गए तो एग्जाम में बैठने वक्त ये नहीं होगा कि यार ये कहाँ से आ गया। At least you will have an idea. उसका जितनी मेहनत करोगे उतना जल्दी उतना अच्छा परफॉर्म करोगे, और जल्दी से जल्दी जज बन जाओ, क्योंकि हर साल कुछ कंपटीशन बढ़ रहा है। देखो नए चेंजेस आ गए, एमपी में बोल रहा है कि नहीं अलाउ करेंगे, कहीं पे बोल रहा है कि और आठ नौ एक्ट डाल देंगे। तो जितनी जल्दी जज बन जाइए उतना जल्दी सुकून मिलेगा। ठीक है, जितनी जल्दी कर लो उतना अच्छा है, लेट करके कोई फ़ायदा नहीं है। अभी जज बनोगे तो हाई कोर्ट तक तो पहुंच जाओगे, हाई कोर्ट तक तो पहुंच जाओगे, हो सकता है ऊपर वाला चाहे तो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो मेहनत करें, लगे रहें, और मुलाकात होगी आपसे ऐसे ही नेक्स्ट क्लास में। Until then take care and thank you. जय हिंद।